नमस्कार दोस्तों, मैं हरीश चौधरी फिर से एक बार आप लोगों का Tractor Learning Center से स्वागत कर रहा हूँ। आज का हमारा टॉपिक है दोस्तों feeler gauge. Measuring instrument series चल रहा है दोस्तों, इसमें हम अभी Feeler Gauge के बारे में जानकारी लेंगे। तो Feeler Gauge क्या होता है, इसमें हम दो चीज़ें समझने वाले हैं दोस्तों। सबसे पहली चीज़ हम समझने वाले हैं कि उसमें उसका काम क्या है और इसको हमें कहाँ कहाँ पे Feeler Gauge को हम यूज़ करते हैं। तो दो चीज़ें हम इसमें समझेंगे दोस्तों। तो सबसे पहले हम एक चीज़ समझते हैं कि इसका काम क्या होता है। अब इसके नाम में इसका काम है दोस्तों, तो नाम में काम कैसे है, जैसे कि Feeler Gauge, फील करना मतलब फील होना चाहिए। Feeler Gauge मतलब क्या, फील होना चाहिए। जो Feeler Gauge की पत्ती है वो ना ज़्यादा टाइट जानी चाहिए ना ज़्यादा ढीली जानी चाहिए, बस एक फील होना चाहिए। इसीलिए इसका नाम रखा हुआ है Feeler Gauge, ठीक है। अब Feeler Gauge का काम तो हमें पता चल गया, अब हम हाँ इसको कहाँ पे यूज़ करते हैं इसके बारे में हम समझते हैं कि कहाँ कहाँ पे Feeler Gauge का हम यूज़ करते हैं। Feeler Gauge का यूज़ किया जाता है दोस्तों टैपेट सेटिंग करने के लिए। अब टैपेट सेटिंग आ, मतलब क्या होता है, ये चीज़ भी हमें समझना ज़रूरी है। रॉकर आर्म और वॉल टिप के बीच में जो गैप होता है दोस्तों, इसको बोला जाता है टैपेट सेटिंग। तो टैपेट सेटिंग मेजर करने के लिए हम Feeler Gauge का यूज़ करते हैं। Feeler Gauge पे इंचेस में और एमएम में नंबर दिए होते हैं, तो उसमें जैसे समझ लीजिए एमएम में जीरो पॉइंट तीस एम एम का गैप है, इनलेट वाल का टैपेट सेटिंग मेजर से चेक करना है तो, और एग्जॉस्ट वाल का जीरो पॉइंट चालीस एम एम है, तो उसके ऊपर नंबर दिए रहेंगे। तो उस पत्ती को हमें उस वॉल टिप के और रॉकर आर्म के बीच में डाल के हमें बस फील करना है। वो ज़्यादा टाइट भी नहीं जाना चाहिए और ज़्यादा ढीला भी नहीं जाना चाहिए, तो बस फील करना है। ये एक हो गया। दूसरी चीज़, अगर मुझे टाइमिंग गियर में बैकलेश मेजर करना है दोस्तों दो गियर के बीच में, तो वहाँ पे भी मैं Feeler Gauge का यूज़ कर सकता हूँ। तीसरी चीज़ है, मुझे अगर बट क्लियरेंस मेजर करना है, रिंग का एंड गैप मेजर करना है कितना है, तो वहाँ पे भी मैं Feeler Gauge का यूज़ कर सकता हूँ। तो चौथी चीज़ है दोस्तों, अगर मुझे पिस्टन के ग्रू <clears throat> पिस्टन ग्रू का मेज़र करना है, पिस्टन ग्रू क्लीनर मेज़र करना है, तो जहाँ पे रिंग बैठता है, पिस्टन रिंग बैठता है, वो ग्रू का मुझे मेजरमेंट लेना है, तो वहाँ पे भी मैं Feeler Gauge का यूज़ कर सकता हूँ। तो इतनी जगह पे मैं Feeler Gauge का यूज़ कर सकता हूँ टेक्निकली। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में हम आ, और नया मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट आपके लिए लेकर आएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।